हेई वास्ट अप गाईज वेलकम टो एड़ो एक्स और भाई दोस्तो आज हम चलाने वाले भाई बोट गाईज यह रही हमारी बोट और गाईज यह किस चीज़ से चलने वाली पता है ना आपको इसे ढखका देना है गाईज आपको इसे पहले इस तरीके से गुमाना और उस में और पाम को आपको अपको आपका दीके सीज़ से वाली वाली वाउत। झाल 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 तो बाई दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो है मतलब बोट को हमने हलका सा इसके उपर पेपर लगा दिया जिसके बज़े से जो है मतलब इसमें जो लकडी लगी हुई है अंदर की तरफ वो देखाई नहीं देगी पीछे की देखाई देगी क्योंकि गूमे गाई और यह जितना ज्यादा गूमेगा यह उतना ही अच्छी तरीके से पानी में तेरेग हमें क्या करना है कि इसे इस तरीके से पीछे की तरफ अपने आप ही इसके अंदर अंटे मार देने इससे क्या होगा कि जैसे यह अंटे जो है पानी के अंदर खुलेंगे तो यह बोट को ढखा देंगे आगे की तरफ करा है से एंदर प्रूम ज में आपर को ढा है लिए झाल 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 तो भाई दोस्तों आपने देखा कि यह जो बोट है वो कितने ओसम तरीके से चलती है यार गाई सबसे बड़ी बात ही है कि यह रिवन से चलती है यह देखी बहुत ही ओसम तरीके से चलती यार और मतलब आप इसे कितनी भी बार जो है पानी के अंदर चला सकते हैं तो भाई दोस्तों अब यह जो अमारी बोट है वो पसंद आई हो तो भाई लैक मार दीजे सबस्राब कर लीजे घंटी दबा लीजे हम मिलते आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया करते हुए तब तक के लिए जय हिंत जय वारत सुझ जय हो जड़ाइ टोसे लेड़ाइ सकते हैं से लेडियो में कर लाई भीजे सकते हैं